Hello friends, welcome back to the Netset Corner YouTube channel. दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे NET एंड JRF के लिए कितना स्कोर्स आपको लाना होगा, यानी कितना मार्क्स आपको लाना होगा और कितना क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा। आप लोगों के बीच में बहुत सारा स्टूडेंट्स कैंडिडेट मुझे व्हाट्सएप में मैसेज करके पूछ रहा था कि दोस्त कि सर आ, कितना क्वेश्चंस हम लोग टारगेट करके चले, कितना क्वेश्चंस करना होगा ताकि हमें JRF मिल जाए। तो दोस्तों आपको यहाँ पर पूरा एनालिसिस करके मैं आंसर दूंगा, तो आप लोग एंड तक जरूर देखें। बहुत ही इंफॉर्मेटिव मोटिवेशनल वीडियो होने वाला है। सामने ही कुछ दिन बाद जो है आप लोगों का एग्जाम है, लगभग 24 डेज अभी बाकी है। उसके अनुसार जो है आपको टारगेट करके चलना होगा ताकि आपको जो है NET एंड JRF मिल जाए। आपको एक ब्लूप्रिंट दूंगा कि किस तरीके से आप लोग टारगेट करेंगे। आप लोग बने रहे वीडियो के साथ। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मैं बता दूं, हम लोग का एक ऑफिशियल Website है Netset Corner डॉट कॉम। अगर आपने विजिट नहीं किए हैं तो आप लोग विजिट कीजिएगा। Paper 1 का यहाँ पर मॉक टेस्ट, PYQs, PDF मिल जाएगा। और Paper 2 के लिए दोस्तों GEOGRAPHY सब्जेक्ट के लिए past year questions, free mock test, PYQs और बहुत सारा बुक का पीडीएफ भी मिल जाएगा। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और दोस्तों अगर आप अभी तक Telegram channel and WhatsApp group join नहीं किए हैं तो उसका लिंक आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, इस बार का एग्जाम आपको अटेम्प्ट करना ही होगा, प्रेजेंट होना है आपको। इसका मैं, इसको मैं क्यों बोल रहा हूँ बार बार, इसका मेन मकसद ये है कि इस बार का एग्जाम जो है, इस बार एग्जाम में दुगना स्टूडेंट्स, डबल स्टूडेंट्स दोस्तों, डबल स्टूडेंट्स क्वालिफाई करेगा। इसका रीजन क्या है, क्योंकि दोस्तों दिसंबर 2020 प्लस JUNE 2021 दोनों साइकिल का एक स्टूडेंट्स एक साथ एग्जाम दे रहा है, यानी दुगना स्टूडेंट्स क्वालिफाइड करेगा। 6% स्टूडेंट ही क्वालिफाई करेगा, ठीक है, लेकिन दो साइकिल का यानी यहाँ पर ज़्यादा स्टूडेंट्स है, मतलब ज़्यादा स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेट मिलेगा। मेन मक्स, मेन जो सिंपल भाषा में यही है, ज़्यादा स्टूडेंट्स मतलब क्या है, ज़्यादा स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेट मिलेगा, ठीक है। 6% स्टूडेंट्स को ही मिलेगा, लेकिन यहाँ पर दो साइकिल की होने की वजह से ज़्यादा स्टूडेंट को सर्टिफिकेट मिलेगा। ओके, तो इस बार का जो अपॉर्चुनिटी आपको मिल रहा है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी कह सकते हैं, तो इस बार का अपॉर्चुनिटी आप लोग मिस मत कीजिएगा। अभी भी टाइम है, 24 डेज अभी भी बाकी है, आप लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा। तो ये 24-25 डेज में आप लोग जरूर NET एंड JRF क्वालिफाइड कर पाएंगे, ठीक है।
तो दोस्तों वो हम लोग बाद में डिस्कस करते हैं। अभी आते हैं मेन मुद्दे में कि हम लोग कितना जो है क्वेश्चंस टारगेट करके चलें, कितना क्वेश्चन हम लोग करेक्ट करना होगा ताकि हम लोग का जेआरएफ और नेट क्वालिफाइड हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए हम लोग को देखना होगा प्रीवियस ईयर्स में कट ऑफ परसेंटेज मार्क्स कितना गया था, इसके हिसाब से ही हम लोग जो है टारगेट कर पाएंगे कि इतना क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देख लेते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपका जो भी सब्जेक्ट हो, ठीक है, आप लोग एंड तक जरूर देखें, आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि किस तरीके से हम लोग प्रिपेयर करें, ठीक है, और टारगेट करें क्वेश्चंस के लिए। तो देखते हैं यहाँ पर। तो फर्स्ट देखेंगे दोस्तों जेआरएफ कैटेगरी के लिए, then देखेंगे नेट। तो फर्स्ट देख लेते हैं जेआरएफ। तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज सब कुछ डिस्कस करेंगे, बहुत सारा कंटेंट आपको मिलेगा यहाँ पर देखने के लिए, आप लोग जरूर देखें। तो फर्स्ट अनरिजर्व यानी जनरल कैटेगरी के लिए JUNE 2020 में देखिए 68% गया था, ठीक है, 68% गया था JUNE 2020 में, ठीक है। और DEC 2019 में थोड़ा सा ज़्यादा, ठीक है, एक percent, one point three three percent ज़्यादा गया था, देखिए sixty nine point three three percentage ज़्यादा गया था, ठीक है। फिर ई डब्ल्यू एस के लिए देखिए जेआरएफ के लिए sixty five point three three, then DEC 19 में देखिए sixty seven point three three percentage गया था। यहाँ पर 2019 में ज़्यादा कट ऑफ परसेंटेज मार्क्स गया था, ठीक है। ओबीसी के लिए देखिए जेआरएफ के लिए sixty four point six seven percentage गया था और, अ, 19 में 66% गया था। एससी के लिए 62% और जेआरएफ के लिए 63.33% गया था 2019 में। एसटी के लिए देखिए 2020 में 58.67 और दिसंबर में देखिए 59.33%, यानी दिसंबर में, अ, DEC 2019 में ज़्यादा कट ऑफ परसेंटेज गया था as compare to the last years, ठीक है। अब देखते हैं नेट। नेट के लिए जैसे यहाँ पर देख लीजिए JUNE, अ, 2020 में 60.67 जनरल कैटेगरी के लिए था और जनरल कैटेगरी के लिए 2019 में भी सेम था। यहाँ पर देख सकते हैं दोनों सेम है, दोनों सेम मार्क्स था नेट के लिए, ये जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है। ईडब्ल्यूएस के लिए देखिए नेट के लिए आपको लाना यहाँ पर, अ, यानी गया था six fifty six point zero zero यानी फिफ्टी सिक्स परसेंटेज गया था और DEC 2019 में देखिए fifty five point three three percentage गया था, ठीक है, cut off percentage marks. 56% यहाँ पर ओबीसी, एनसीएल के लिए गया था और 55.33, ठीक है, 2019 में गया था, ठीक है। यहाँ पर 19 में थोड़ा सा कम है। और नेट के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, नेट के लिए 2020 में ज़्यादा था, ज़्यादा था एज कंपेयर टू 2019, ठीक है। यहाँ पर देखिए 2020 में भी यहाँ पर भी एससी के लिए भी ज़्यादा गया है 53.33, जो कि 2019 में 52.67 परसेंटेज था। एसटी के लिए भी ज़्यादा, इस एसटी के लिए थोड़ा सा ज़्यादा गया है 50.67, ठीक है। और यहाँ पर 2019 में 50 परसेंटेज था। तो ये आपने देख लिए यहाँ पर कट ऑफ परसेंटेज मार्क्स कितना गया था, ठीक है। अब दोस्तों देखते हैं कि टारगेट कितना करना होगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं यानी अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो जेआरएफ के लिए कितना टारगेट करके चलना होगा ताकि आपको जेआरएफ मिल जाए, ठीक है। इसके बाद आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो जाएंगे और डॉक्टरेट यानी पीएचडी करने के लिए, रिसर्च करने के लिए आपको फेलोशिप मिलेगा, ठीक है। तो जेआरएफ के लिए दोस्तों GEOGRAPHY सब्जेक्ट में JUNE 2020 में गया था 68 परसेंटेज और 19 में गया था 69.33, जो कि हम लोग पहले देख लिया था। तो 68 परसेंटेज माने क्या है दोस्तों जनरल कैटेगरी में, यहाँ पर 68 परसेंटेज का माने हैं 204 मार्क्स। 204 मार्क्स लेके आएंगे तब जो है आपका 68 परसेंटेज, सॉरी 68 परसेंटेज मार्क्स बनेगा, ठीक है, 68, जो कि ये आपका मिनिमम यानी CUT OFF MARKS था, ठीक है। अगर इतना लेके आएंगे तभी जो है आपको जनरल कैटेगरी में जेआरएफ मिलेगा, और अगर आप इससे ज़्यादा लेके आएंगे तो ऑब्वियसली आपको तो जेआरएफ मिलेगा ही मिलेगा। और दिसंबर 2019 में थोड़ा ज़्यादा गया था, इसके लिए 208 क्वेश्चन जो है 208 मार्क्स लाना था, जो कि 69.33 परसेंटेज था, ठीक है। अब मेन क्वेश्चन ये है दोस्तों कि आप लोग कितना टारगेट करके चलें। तो टारगेट दोस्तों देखिए अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 67 से लेकर 70 परसेंटेज के बीच जो है आपको मार्क्स लाना होगा, यानी कितना जो है मार्क्स होगा 201 से लेके यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों 201 से लेके 210 की दोस्तों आपको मार्क लाना होगा। आउट ऑफ 300, आउट ऑफ 300 201 से लेके 210, 210 जो है दोस्तों आपको मार्क्स लाना होगा, जो कि 67 से लेके 70 परसेंटेज के बीच, बीच में बिलोंग करना होगा, ठीक है। अगर आप 68 परसेंटेज लेके आते हैं या 69 परसेंटेज लेके आते हैं तो आपको जेआरएफ अनरिजर्व कैटेगरी यानी जनरल में हो जाएगा, ठीक है, पॉसिबिलिटी है, ठीक है। इस प्रीवियस ईयर में हम लोग देखा कि 69 और 70 परसेंट अगर लेके आते हैं, 2020 में 68 में भी जेआरएफ हो गया जनरल कैटेगरी के लिए। तो ये डिपेंड करता है कट ऑफ परसेंटेज के ऊपर कि अगर आपका 68 आता है और कट ऑफ 67 गया है तो आपको आ, मिल जाएगा क्या, जेआरएफ सर्टिफिकेट, ठीक है।
तो कितना क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा, ये तो हो गया मार्क्स, ठीक है। क्वेश्चंस देखिए दोस्तों, सौ से लेके एक, सौ से लेके एक सौ पाँच, ठीक है, आपको क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा, ठीक है। सौ मतलब क्या है, Paper 1 में यहाँ पर मैं अज्यूम कर लिया कि Paper 1 में आप दोस्तों थर्टी क्वेश्चंस करेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। थर्टी क्वेश्चन अगर आप Paper 1 में करेक्ट करते हैं तो Paper 2 में आपको सेवेंटी क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा, तब दोस्तों आपका क्वेश्चंस टोटल क्वेश्चंस वन हंड्रेड जो है करेक्ट होगा, ठीक है। तब दोस्तों टोटल मार्क्स कितना हो जाएगा, दो सौ मार्क्स, ठीक है। लेकिन दो सौ मार्क्स से भी नहीं होगा, दो सौ एक से लेके आपको दो सौ दस में रखना होगा, ठीक है। और एक सौ पाँच मतलब क्या है, मैं एज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर थर्टी मार्क्स हर इसमें कैटेगरी में भी दे रखे हैं, थर्टी मार्क्स, सॉरी थर्टी क्वेश्चंस, कि मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि Paper 1 में आप दोस्तों कि थर्टी क्वेश्चंस करेक्ट कर पाएंगे। अगर आपका थर्टी नहीं आ रहा है, ठीक है, अगर आपका twenty four, twenty three, twenty five में आता है, इसके हिसाब से आ रहा है, ठीक है, अगर आप कमज़ोर है Paper 1 में, ठीक है, और भी ज़्यादा आता है तो बहुत बढ़िया। अगर कम आता है तो क्या करना होगा, Paper 1 में अगर कम आता है तो Paper 2 में आपको मेकअप करना होगा। अगर Paper 2 में आप कमज़ोर है तो Paper 1 में मार्क्स लाना होगा। किसी भी पेपर में आपको ज़्यादा स्कोर लाना होगा, तब आपको जेआरएफ मिलेगा, ठीक है। एक सौ पाँच के लिए आपको Paper 1 में थर्टी अगर आता है आपका तो सेवेंटी फाइव लाना होगा Paper 2 में अपने सब्जेक्ट में, ठीक है। जो भी सब्जेक्ट है आपका, geography, history, political science, economics, जो भी सब्जेक्ट है आपका Paper 2 में ज़्यादा करना होगा, ठीक है। ये तो हो गया आपका अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, ठीक है, जेआरएफ के लिए ये हो गया। अब देखते हैं NET के लिए क्या करना होगा फॉर दी अनरिजर्व कैटेगरी। तो हम लोगों ने देखा कि दोनों ही ईयर में sixty point six seven percentage गया था, यानी एक सौ बिरासी मार्क्स, वन एटी टू मार्क्स चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप एक सौ अस्सी से लेके एक सौ तिरासी मार्क्स लेके आते हैं, यानी सिक्सटी से लेके सिक्सटी वन परसेंटेज मार्क्स, तो आपका जनरल कैटेगरी में नेट नेट हो जाएगा, ठीक है। नेट होने का जो है पॉसिबिलिटीज रहता है। तो कितना क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा दोस्तों, नाइन्टी से लेके नाइन्टी टू क्वेश्चंस अगर आप करेक्ट करते हैं, अगर आप नाइन्टी क्वेश्चन करेक्ट करते हैं तभी दोस्तों आप लोगों का नेट हो सकता है, NET J R sorry general category के लिए, यानी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए नेट हो सकता है अगर आप नाइन्टी क्वेश्चंस करेक्ट करते हैं। तो नाइन्टी से लेके नाइन्टी टू टारगेट करके आपको चलना होगा। टारगेट अगर आप और भी ज़्यादा करते हैं तो और भी बहुत बढ़िया, ठीक है। ये मिनिमम मैंने यहाँ पर मार्क्स दिए हैं, क्वेश्चन दिए हैं, मिनिमम इतना करना ही होगा, ठीक है। अगर आप इतना नहीं कर पाएंगे तो आपको सर्टिफिकेट यानी आप क्वालिफाई नहीं होंगे। इससे ज़्यादा अगर कर पाएंगे तो आपको ऑब्वियसली मिलेगा, ठीक है। 90 से 92 आपको मिनिमम लाना ही होगा, तब आपको नेट क्वालिफाइड होगा आपका। और देखिए Paper 1 में अगर आप, अ, 30 क्वेश्चंस करेक्ट करते हैं तो आपको लगभग 60 क्वेश्चंस आपको करेक्ट करना होगा Paper 2 में। ये तो हो गया NET के लिए और ये अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों EWS के लिए। तो अब देख लेते हैं दोस्तों EWS के लिए, JRF के लिए हम लोग ने देखा कि sixty five percentage, sixty five point three three percentage गया था JUNE 2020 में, 19 में ज़्यादा गया था sixty seven point three three percentage marks. तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मार्क्स कितना हो गया 65.33, मतलब 196 मार्क्स लाना होगा आउट ऑफ 300, और यहाँ पर 202 2019 में। तो आपको टारगेट कितना करना होगा, ठीक है, टारगेट आपको 195 से लेके 204 के बीच में आपको टारगेट करना होगा। अगर आपका मार्क्स इतना आ रहा है, इसके बीच में आ रहा है, यानी 65 से लेकर 68% के बीच में आ रहा है, तो आपको EWS category में JRF मिल सकता है, ठीक है। और कितना क्वेश्चन टारगेट करना होगा, टारगेट आपका क्वेश्चंस देखिए 98 से लेके 102 क्वेश्चन जो है आपको टारगेट करके चलना होगा। अगर आप Paper 1 में 30 क्वेश्चंस करेक्ट करते हैं, 30 क्वेश्चंस, तो आपको, अ, इसमें Paper 2 में 68 करेक्ट करना होगा, ये 98 के लिए। अगर आपका जो है कट ऑफ, अ, 102 जा रहा है, दो, 102 क्वेश्चंस करना पड़ता है, तो आपको अगर आप Paper 1 में 30 करते हैं तो 72 आपको Paper 2 में करना पड़ेगा, ठीक है। ये डिपेंड करता है आप Paper 1 में कितना करते हैं। Paper 1 में ज़्यादा करते हैं तो अगर आपका Paper 2 में तो आप कमज़ोर हैं तो Paper 1 अगर आपका स्ट्रांग है तो यहाँ पर अगर ज़्यादा आ जाता है तो यहाँ पर कम अगर आता है तो अभी आपका दोस्तों, अ, EWS category में JRF हो जाएगा, ठीक है। तो टारगेट आपने देख लिया 65 से लेकर 68% जो है दोस्तों आपको टारगेट करके चलना होगा। एक सौ नाइन्टी एट से लेके 102 क्वेश्चंस आपको टारगेट करना होगा ये JRF के लिए। अब देखते हैं NET के लिए। देखिए दोस्तों NET के लिए आपको कितना लाना होगा, अ, यहाँ पर देखिए टारगेट करना होगा एक सौ पैंसठ से लेके से लेके एक सौ अड़सठ, ठीक है, 55 से लेके 56% अगर आपका इसके बीच में आता है, ठीक है, तो आपका EWS category में NET हो सकता है, क्योंकि 56% JUNE 2020 में गया था और 55.33% गया था 19 में, ठीक है। एक सौ अड़सठ से लेके एक सौ छियासठ, वन सिक्सटी सिक्स मार्क्स लाना होगा आउट ऑफ 300, ठीक है।
और क्वेश्चंस कितना करेक्ट करना होगा, 82 से लेके 84 परसेंटेज ठीक करना पड़ेगा ताकि आपको ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में नेट सर्टिफिकेट मिल जाए। तो ठीक है, अगर आप Paper 1 में 30 करते हैं तो 52 ठीक करना पड़ेगा Paper 2 में। अगर आप Paper 1 में 30 क्वेश्चंस करेक्ट करते हैं तो 54 करेक्ट करना होगा Paper 2 में। ठीक है, I hope कि आपको ये समझ में आ रहा है कितना क्वेश्चन टारगेट करके चलना होगा। ये तो हो गया ईडब्ल्यूएस के लिए। अब दोस्तों देखते हैं ओबीसी के लिए, ओबीसी एनसीएल। ठीक है, अगर आपका एनसीएल नहीं है तो आपको ये नहीं मिलेगा सुविधा, ठीक है, वो आप जनरल कैटेगरी हो जाएंगे। ठीक है, तो ओबीसी के लिए दोस्तों JUNE 2020 में कट ऑफ परसेंटेज जेआरएफ के लिए देखिए 64.67 परसेंटेज गया था, यानी 194 क्वेश्चन यानी मार्क्स लाना होगा आउट ऑफ 300, 194। और दिसंबर 2019 में देखिए 66 परसेंटेज गया था, तो इसका मतलब मार्क्स कितना है 198 आउट ऑफ 300। ठीक है, ये तो हो गया जेआरएफ के लिए। दोस्तों अब जेआरएफ के लिए ओबीसी एनसीएल में दोस्तों टारगेट कितना करना होगा, अगर आपका क्वेश्चंस यानी मार्क्स 192 से लेके 198 के बीच में आता है, अगर ये भी आता है तब भी दोस्तों पॉसिबिलिटीज होता है कि आपका जेआरएफ हो जाए। 64 से लेके 66 परसेंटेज, ठीक है, ये टारगेट होना चाहिए। तो टारगेट अगर आपका और भी ज़्यादा है, ठीक है, अगर आप 67 परसेंट लेकर आएंगे तो आपका ऑब्वियसली 100 परसेंटेज जो है आपको ओबीसी एनसीएल में जेआरएफ मिल जाएगा। देखिए कितना क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा, 96 से लेकर 99 क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा। अगर वो Paper 1 में 30 करते हैं तो 66 क्वेश्चंस Paper 2 में करेक्ट करना होगा। सिमिलरली 99 क्वेश्चंस के लिए देखिए Paper 1 में 30 प्लस Paper 2 में 69 क्वेश्चन जो है करेक्ट करना होगा। ठीक है, ये तो हो गया जेआरएफ। अब दोस्तों देखते हैं नेट के लिए। नेट ओबीसी एनसीएल के लिए के लिए दोस्तों JUNE 2020 में थोड़ा ज़्यादा गया था, कट ऑफ देखिए 56 परसेंटेज गया था और मार्क्स 168 मार्क्स लाना होगा तब दोस्तों यहाँ पर नेट मिला था। ठीक है, उन लोगों को जो JUNE 2020 में एग्जाम दिया था और जो दिसंबर 2019 में एग्जाम दिया था उन लोगों को लाना पड़ा 55.33 percentage minimum qualification marks पर नेट। और मार्क्स देखिए 166 मार्क्स। अगर आप टारगेट करेंगे तो अगर आपका टारगेट 165 से लेके 168 के बीच में आ रहे हैं, ठीक है, आएगा या आप कर पाएंगे, तब दोस्तों आपको नेट मिलेगा ओबीसी में। देखिए कितना परसेंटेज, 55 से लेके 56 परसेंटेज मार्क्स आपको लाना होगा। ठीक है, अगर आपका 56 परसेंटेज मार्क्स आता है ओबीसी में तो आपको मिल सकता है, ठीक है, सर्टिफिकेट, यानी आप क्वालिफाइड हो पाएंगे।
कितना क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा आपको? 82 से लेके 84 क्वेश्चन जो है करेक्ट करना होगा, ठीक है। अगर आप Paper 1 में 30 करते हैं तो 52 Paper 2 में करना पड़ेगा। अगर आप 30 करते हैं तो 54 84 के लिए, ठीक है, आपको करेक्ट करना पड़ेगा Paper 2 में, ठीक है। ये डिपेंड करता है आपका Paper 1 में Paper 2 में क्या कौन सा पोर्शन स्ट्रांग है, कौन सा पोर्शन वीक है। अगर आप Paper 2 में अच्छे हैं तो अगर आप Paper 2 में अगर आप 80 लेके आ रहे हैं और Paper 2 में Paper 1 में 20 लेके आ रहे हैं, तब भी आपका NET एंड JRF हो जाएगा। ओके, आप देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट कैटेगरी एससी के लिए। तो एससी के लिए JUNE 2020 में दोस्तों JRF के लिए 62 परसेंटेज गया था और DEC 19 में ज़्यादा गया था 63.33। 62 मतलब कि कि, कितना मार्क, 186 मार्क्स आउट ऑफ 300। और ये 63 के लिए दोस्तों 190 मार्क्स चाहिए था आउट ऑफ 300। तो टारगेट कितना होना चाहिए एससी कैटेगरी के लिए? 186 से लेके 198 मार्क्स, ठीक है, 186 से लेके 192 मार्क्स। अगर इसके बीच में आपका मार्क्स आ रहा है, यानी 62 से लेके 64 परसेंटेज आपका टारगेट है, तो आपका दोस्तों JRF हो सकता है एससी कैटेगरी के लिए, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चन देखिए 93 से लेके 96 परसेंट क्वेश्चन करेक्ट करना होगा, ठीक है। 93 क्वेश्चन अगर करेक्ट करते हैं तभी आपका JRF हो सकता है। 30 प्लस 63, 30 मतलब Paper 1 में 30 करते हैं तो आपको Paper 2 में 63 करेक्ट करना पड़ेगा। सिमिलरली 96 के लिए ये करना पड़ेगा, Paper 1 में अगर आप 30 करते हैं तो 66 Paper 2 में करना होगा करेक्ट, ठीक है, तब आपको JRF मिलेगा एससी कैटेगरी के लिए। और देखिए एससी कैटेगरी के लिए NET के लिए दोस्तों 53 गया था, 53.33 परसेंटेज गया था आपका JUNE 2020 में, और DEC 19 में थोड़ा सा कम गया था 52.67 परसेंटेज। अब मार्क्स देखिए दो डिफरेंस दो डिफरेंस है दोनों के बीच में, यहाँ पर 160 है और यहाँ पर 158, यानी 156 से लेके 160 को मार्क्स के बीच में आपका आ, आ रहा है या आएगा, ठीक है। आप टारगेट कर रहे हैं, अगर टारगेट करके चलेंगे तो आपको एससी कैटेगरी के कैटेगरी में NET मिल सकता है। यानी 52 से लेके 53.3 परसेंटेज यानी 54 परसेंटेज के बीच अगर आपका एससी कैटेगरी में मार्क्स आ रहा है तो आपको NET मिल जाएगा, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस मिनिमम कितना करना होगा, सेवेंटी एट से लेके 80, ठीक है, 78 से लेके 80 क्वेश्चंस आपको करेक्ट करना पड़ेगा, तब आपको NET क्वालिफिके NET क्वालिफिकेशन, आपको NET क्वालिफाइड होंगे आप। ओके, ये तो हो गया एससी के लिए। अब देखते हैं दोस्तों एसटी कैटेगरी के लिए। तो एसटी कैटेगरी में दोस्तों cut off percentage mark for the JRF देखिए कितना गया था, 58.67 सिक्स सेवन JUNE 2020 में, और 19 में देखिए थोड़ा सा ज़्यादा गया था, six fifty nine point three three percentage गया था। मार्क्स देखिए 176 चाहिए था आउट ऑफ 300 ये JUNE 2020 के लिए, और 19 के लिए देखिए 178, टू मार्क्स यहाँ पर ज़्यादा गया था कट ऑफ परसेंटेज मार्क्स। तो यहाँ पर अगर आप 174 से लेकर 178 के बीच में आपका टारगेट करके चलेंगे तो आपको एससी कैटेगरी में JRF, सॉरी एसटी कैटेगरी में JRF मिल सकता है। यानी 58 से लेके 59 परसेंटेज के बीच में अगर आपका टारगेट है या टारगेट करके चलेंगे तो आपको JRF मिल सकता है। और कितना क्वेश्चंस करेक्ट करना होगा, देखिए क्वेश्चन सेवेंटी, एटी सेवन से लेके एटी नाइन, एटी सेवन से लेके 89 क्वेश्चंस, ठीक है, मिनिमम आपको करेक्ट करना पड़ेगा, मिनिमम है ये, ठीक है, ये कट ऑफ परसेंटेज मार्क्स यानी मिनिमम मार्क्स आपको ये क्वेश्चंस करेक्ट करना पड़ेगा, तब आपको JRF मिलेगा, ठीक है। अगर आप 87 से कम लाते हैं और कट ऑफ परसेंटेज मार्क्स ज़्यादा जाता है तो आपको JRF नहीं मिलेगा, ठीक है। अब देखते हैं एसटी कैटेगरी के लिए NET में, देखिए NET करने के लिए कितना लाना होगा मार्क्स। देखिए दोनों ईयर में ही फिफ्टी गया था, लेकिन यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा गया है fifty point six seven percentage. यहाँ पर वन फिफ्टी टू मार्क्स चाहिए था और यहाँ पर वन फिफ्टी मार्क्स चाहिए था, ठीक है, आउट ऑफ 300। अगर आप 150 से लेकर 153 टारगेट करेंगे तो आपका मे बी NET हो जाए S C S T category में, ठीक है, 50 से लेकर 51 परसेंटेज के बीच। और कितना क्वेश्चन करेक्ट करना पड़ेगा, 75 से लेकर 77 क्वेश्चन जो है आपको करेक्ट करना पड़ेगा, तब, तब जाके दोस्तों आप एसटी कैटेगरी में NET क्वालिफाइड कर पाएंगे। अगर आप Paper 1 में 30 क्वेश्चंस करेक्ट करते हैं और 45 आपको करना पड़ेगा Paper 2 में, ठीक है, ये तो 75 के लिए हो गया। 77 में दो क्वेश्चंस और ज़्यादा करना पड़ेगा अगर आपका 77 जाता है cut off, question cut off, ठीक है। ये डिपेंड करता है पूरा कट ऑफ परसेंटेज के ऊपर, ठीक है, कितना कट ऑफ जाता है उसके ऊपर डिपेंड करता है। आप लोग कोशिश कीजिएगा आपके कैटेगरी में जितना मैंने यहाँ पर टारगेट दिखा है उससे ज़्यादा लाने के लिए, ठीक है। अगर आप ज़्यादा लेके आएंगे तब आपका दोस्तों ऑब्वियसली 99.99% चांस रहेगा कि आपको NET एंड JRF हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। I think ये वीडियो आपको पसंद आया है। यहाँ पर बहुत सारा मेहनत करके आपको यहाँ पर समझाया हूँ कि कितना मार्क्स चाहिए था, कितना मार्क्स, कितना क्वेश्चंस टारगेट करके चलना होगा आपको, ठीक है। बहुत ही अच्छे से आई, I hope कि आपको ये समझ में आए हैं।
अगर अभी भी कोई डाउट है, ठीक है, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। और पेपर वाइज, ठीक है, टोटल JUNE 2020 के लिए और दिसंबर 2019 दोनों का ही कट ऑफ दोस्तों यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल कर दिया हूँ, तो वहाँ पर डाउनलोड करके देख सकते हैं। आपका मेन सब्जेक्ट जो भी है, इकोनॉमिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है, कुछ भी सब्जेक्ट हो, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर डाउनलोड करके आप लोग देख सकते हैं कितना CUT OFF MARKS गया था, और उसके ऊपर डिपेंड करके ही आप लोग टारगेट कर सकते हैं कि, कि इतना क्वेश्चंस करना होगा तब जाके हम लोग जो है NET and JRF हो पाएगा। ठीक है, तो I hope कि ये वीडियो पसंद आया है, तो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और Telegram channel, WhatsApp group join कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, thanks a lot.